अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात, ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं rajma की ग्रेवी। बहुत ही मज़ेदार, झटपट घर पर आसानी से बनती है। आप इसे चावलों के साथ सर्व कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी rajma बनाते हैं आज की। चलिए, मैंने दो कप rajma को दो तीन पानी से धो लिया और साफ पानी के अंदर भिगाने पिछली रात को ही रख दिया था और उसे ढक कर आप साइड पर ही रख दीजिए। देख सकते हैं आप, मैंने रात को भिगा कर साइड पर रख दिया था। नेक्स्ट डे मॉर्निंग आप देख सकते हैं कितने माशाल्लाह फूल चुके हैं। और ये देखिए, ये होते हैं तकरीबन नॉर्मल rajma, तो कितने अच्छे फूल चुके हैं। ये वैसे दो टाइप के rajma होते हैं, ये वाले चित्रा rajma है, ये जल्दी गल जाते हैं, और दूसरे टाइप के आते हैं वो लाल rajma होते हैं, थोड़ा सा टाइम लेते हैं गलने में। हमेशा ये चित्रा rajma ही मंगाती हूँ। अब आप चाहें तो वो rajma मंगाएं या ये वाले rajma को भिगा कर रखें। वैसे मैंने दो कप rajma एक दिन पहले रात को भिगाने रख दिया था। अब हम इसे बघार लेते हैं। कुकर के अंदर तेल डाल दीजिए अपने स्वाद अनुसार, चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और एक छोटे चाय का चम्मच साबुत जीरा डाल दीजिए, आठ नौ काली मिर्च डालकर इसे तड़तड़ा जाने दीजिए। अब यहाँ पर मैंने ली है एक बड़ी साइज की प्याज, छूंदा काट कर डाली है, बारीक काट कर डाली है। आप चाहें तो दो मीडियम साइज की डाल सकते हैं। बार बार चलाते हुए उसे लाइट गोल्डन ब्राउन हुए तक फ्राई कीजिए। ये देखिए लाइट गोल्डन ब्राउन हुए तो मैंने डाल दिया डेढ़ टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे भी डालकर बार बार चलाते हुए भून लीजिए। मैं थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ सो that ये जो प्याज हमने फ्राई की ना बहुत ज़्यादा लाल ना हो जाए। अब इसे तब तक भूनिए जब तक कच्चेपन की खुशबू नहीं चले जाती अदरक लहसुन के पेस्ट की। अब यहाँ पर मैंने तकरीबन ढाई कप टमाटर को पेस्ट बना लिया है। कुछ नहीं, टमाटर लीजिए और उसे मिक्सर जार के अंदर डालकर ब्लेंड कर लीजिए तो पेस्ट बन गया। अब ये ढाई कप टमाटर कितने टमाटर थे पता है? आधा किलो टमाटर के साथ साथ मैंने दो टमाटर और ऊपर लिए थे, तो ये इतने टमाटर थे। अब इसे फास्ट आंच पर तकरीबन चार पांच मिनट तक टमाटर को भून लीजिए। बार बार चलाते रहिएगा बीच बीच में टमाटरों के पेस्ट को। अच्छा, यहाँ पर मैं थोड़े मसाले डालने से पहले बता देती हूँ। दो छोटे चाय के चम्मच लेकिन भर कर लिए हैं मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। आप स्पाइसी वाला ले रहे हो तो आप कम डालिएगा। एक छोटा चाय का चम्मच भूनना पीसा जीरा पाउडर, ये भी मैंने भर कर लिया है। आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर और ये है दो छोटे चाय का चम्मच अगेन भर कर धनिया पाउडर। अब इसे मैं साइड पर रख देती हूँ। जब अच्छा भून जाए हमारे जो टमाटर और चार पाँच मिनट हो जाए तो इसके अंदर ये डाल दीजिए सारे मसाले, जैसे हल्दी और ये सारे मसाले जो अभी मैंने आपको बताया डाल दीजिए। एक छोटा चाय का चम्मच नमक डाल दीजिए। एक बार चला लीजिए सबसे पहले। और जो साइड पर हमने भीगे हुए rajma रखे हैं, चूल्हा पहले मीडियम कर दीजिएगा। rajma इसे छान कर यानी कि नितार कर डालिएगा, पानी मत डालिएगा, सिर्फ rajma डालिएगा। और सारा rajma डाल दें तो इसे बार बार चलाते हुए फास्ट या मीडियम आंच पर तीन चार मिनट तक भून लीजिए राजमे के साथ मसाले के अंदर।
जब मसाला और राजमे को तीन चार मिनट हो जाए भून कर तो अब इसमें मैं डाल देती हूँ डेढ़ कप जितना पानी। अब यहाँ पर आप एक कप डालें, दो कप डालें, डेढ़ कप डालें, आप आपके हिसाब से डालिएगा। और मैं यहाँ आधा कप और डाल रही हूँ, मतलब टोटल दो कप पानी मैंने डाला। हाँ, अब इसे ढक दीजिए और इसे दो तीन फास्ट आंच पर सीटी खिला लीजिए। जब अच्छी सीटी आ जाए दो तीन तो स्लो आंच करके इसे तकरीबन पंद्रह मिनट तक पकने दीजिए। जब पंद्रह मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए बंद और इसे कम्प्लीटली ठंडा हो जाने दीजिए। अच्छा प्रेशर निकल जाए तो खोलकर चेक कर लीजिए। देखने से ही आपको पता चल जाएगा कि माशाल्लाह बहुत अच्छे से हो चुके हैं। तो चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और आप पानी देख सकते हैं सूख चुका है, तो ग्रेवी तो होनी चाहिए ना। तो मैंने डेढ़ कप यहाँ पानी डाल रही हूँ, इसे चला लीजिए। फास्ट आंच पर चूल्हा है, आप चाहें तो पानी गर्म भी डाल सकते हैं, बट मैं तो बीस पच्चीस साल से ऐसे ही बना रही हूँ, मैं तो पानी <laughs> गर्म भी नहीं डालती हूँ, आप चाहें तो डाल सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर थोड़ा सा एक अच्छा फ्लेवर और टच देने के लिए तीन चार टेबल स्पून या एक दो टेबल स्पून जितना आप मक्खन डाल दीजिए। मैं तो मेरे हिसाब से लमसम डाल देती हूँ, आप दो तीन टेबल स्पून जितना डाल दीजिएगा। नमक मैंने थोड़ा कम डाला था तो यहाँ पर नमक थोड़ा मैं एडजस्ट कर लेती हूँ, आप आपके हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। और इसमें आप देख सकते हैं अच्छा उबाल आ रहा है। जब अच्छा उबाल आ जाए एक बार चला लीजिए और बिना गैस्केट के ढक्कन लगा दीजिए और स्लो आंच पर चार पाँच मिनट तक दम पर पकने दीजिए। अब दम पर क्यों पकाना है वो इसके लिए क्योंकि अभी हमने पानी डाला है तो थोड़ा ग्रेवी भी तो पकना चाहिए ना। तो चलिए चार पाँच मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं अच्छी पक चुकी है हमारी rajma की ग्रेवी और बढ़िया भी लग रही है। और आप देख सकते हैं rajma कितने बढ़िया से सॉफ्ट गले हैं माशाल्लाह। अब इसे बढ़िया से एक प्याली के अंदर निकालें गर्मा गर्म और इसे सर्व कीजिए। वैसे सर्विंग से पहले है ना मैं क्या करती हूँ, वो जो बाउल में है ना सर्व कर लिया आपने, निकाल लिया, तो थोड़ा सा मैं मक्खन फिर से डाल देती हूँ तो थोड़ा और टेस्ट आने के लिए। तो बस ये रही बढ़िया सी रेसिपी। आप इसे चावल के साथ सर्व कीजिए, बहुत मजा आता है। इनफैक्ट मैं एक फन फैक्ट बताऊं आपको तो नेक्स्ट डे जब आप खाओगे गरम करके उसका टेस्ट और ज्यादा अच्छा आता है। ट्राई जरूर कीजिएगा। वैसे मैंने दो कप राजमे का बनाया है तो नेक्स्ट डे भी हम खाते हैं इसे। अगर आपको एक ही कप का बनाना है तो आप एक कप बनाइएगा, उस सूरत में सारे इंग्रेडिएंट्स से आधे लीजिएगा। लास्ट में जब हम ग्रेवी के लिए पानी डालते हैं वो आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं। अगर आपको rajma ज़्यादा दिखाना है तो आप डेढ़ कप डालिए या एक कप डालिएगा पानी। अब आपको rajma थोड़ा कम दिखाना है और ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो आप दो कप पानी डालकर इसे पाँच सात मिनट तक स्लो आंच पर पकने दीजिएगा। आप चाहें तो लाल मिर्ची का पाउडर अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा। बाकी रेसिपी एज इट इज़ बहुत ही ज़्यादा अच्छी और बहुत ही टेस्टी और फ्लेवरफुल बनते हैं, ज़रूर बनाइएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।